हेलो फ्रेंड्स यदि आपने एथिकल एकिंग का नाम सुनाए तब जरूर से आपका सामना इस काली लिनक्स से हुआ होगा लेकिन आप मैं ऐसे बहुत लोग होगे कि उन्हें ये जानने में बहुत दिल्चस भी होगी कि आखिर ये काली लिनक्स क्या है और उसके बेनिपिट क्या है तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जानकारी बरा होने वाला है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो काली लिनक्स अपके समय में एक इंडर्स्री का एक लीडिंग लिनक्स डिस्रिब्यूशन है जब बात पेनिट्रेशन टेस्टिंग और एतिकल हैकिंग की हो दब यह एक ऐसा distribution है जिसमें by default बहुत से hacking और penetration tools एवं software pre-loader होते हैं भही इस Linux वर्जन को दुनिया भर में बहुत से लोग इस्तमाल में लाते हैं काली Linux एक ऐसा Linux distribution होता है कि जो specialized होते हैं cyber security के लिए यह एक open source product होता है जिसमें बहुत सारे customization किये गए होते हैं penetration testing के लिए जिससे कि यह बहुत सी companies की मदद करते हैं उनके vulnerabilities को पैचानने के लिए वैसे एक Linux distribution में अक्सर एक bundle होता है जिसमें की Linux kernel होता है साथ में एक set की core utilities और application इसलिए काले Linux में वैसे कुछ ज्यादा unique चीज नहीं होता है क्योंकि इसमें जो भी tools होते हैं उन्हें किसी दूसरे Linux distribution में भी install किया जा सकता है इसमें जो सबसे बड़ा अंतर ही है वो यह है कि काले Linux में सभी tools pre package होते हैं और उसकी default setting का चुनाव भी उनके इस्तेमाल से हिसाब से पहले से ही किया जाता है जो कि एक typical desktop user को fit बैठे इसे इसे इस्तेमाल करना free होता है और legal भी अब आप सूच रहे होंगे कि आखिर में hacking सिखने के लिए काले Linux का ही ज्यादा तर use क्यों करते है तो ऐसा इसलिए क्योंकि काले Linux में आपको कई सारे hacking tools पहले से ही बने बनाएंगे मिल जाएंगे यानि आपको ज्यादा code लिखना नहीं पड़ेगा इससे आपका समय बचेगा तो चलिए जानते है कि काले Linux को किस ने डेवलप किया है तो सन 13 मार्च 2013 में एक security firm offensive के द्वारा काले Linux को डेवलप किया गया इसे debian में rewrite किया गया है चलिए जानते है काले Linux के advantages के बारे में तो first इसमें बहुत सारे advanced penetration testing tools है काली Linux में आपको 600 and plus super amazing advanced penetration testing tools पहले से ही pre-loaded होते है इनमें backtrack Linux के tools जो की उतने ज्यादा famous नहीं थे उन्हें replace कर दिया गया है और नए advanced penetration testing tools के साथ काले Linux में second ये पुरी तरह से free Linux टूल है थर्ड, open source git tree होता है इससे सभी codes को कोई भी आसानी से देख सकता है साथ में इसकी open development tree से आसानी से coding के development को प्रती एक step में देखा जा सकता है fourth, fhs support का होना इसमें file system hierarchy standard का इस्तेमाल होदा है जिससे की Linux user आसानी से binaries locate कर सकते है fifth, cool wireless support का होना इसे कीसी भी wireless support system के साथ connect किया जा सकता है या USB ports जिसमें आप इसे connect कर सके sixth, kali bounce से बासाओं को support करता है तो आज के लिए बस इतना है friends मिलते है next वीडियो में ऐसे ही मज़ेदा टेक्निकल रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमादी चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई वीडियो की notification आपको मिलती रहें जैहीन भारत मता की जैए